आज हम आपको सुनाएँगे चींटी और कबूतर की कहानी। ये कहानी कुछ समय पहले की है। एक चींटी पेड़ की ऊंचाइयों पर चढ़ी और तालाब के अंदर गिर पड़ी। ये घटना एक कबूतर ने देखी और उस चींटी को बचाने के लिए कोशिश करना शुरू कर दिया। कबूतर ने उसी पेड़ से एक पत्ता तोड़ा और डूबती हुई चींटी के पास फेंक दिया और चींटी ने इस पत्ते के ऊपर चढ़कर अपनी जान बचाई और कबूतर की तरफ़ देखते हुए उसे धन्यवाद किया। इस घटना के कुछ समय बाद एक बहेलिया जंगल में आया। बहेलियों का तो काम ही होता है पक्षियों को पकड़ना। बहेलिया ने ज़मीन पर कुछ दाने छिड़कने के बाद उसके ऊपर अपना जाल डाल दिया ताकि कोई पक्षी दाना खाने आए और उसमें फंस जाए। बहेलिया की इस तैयारी को उसी चींटी ने देखा जिसे कबूतर ने बचाया था। वो चींटी तुरंत समझ गई कि इस जाल में कहीं उसका दोस्त कबूतर ना फंस जाए। जिसका डर था, वही होने जा रहा था। वो कबूतर उसी जाल की तरफ़ बढ़ रहा था दाना चुगने के लिए, लेकिन इस बात से अनजान था कि उसी दाने के पीछे जाल छुपा हुआ है और वो उसमें फंस सकता है। चींटी घबरा गई और उसे तुरंत एक उपाय सूझ गया। उसने छुपे हुए बहेलिए के पैर में इतना ज़ोर से काटा कि बहेलिए के मुँह से चीख निकल पड़ी और कबूतर का ध्यान उधर चला गया। फिर कबूतर तुरंत ही समझ गया कि ये दाना नहीं, बल्कि उसी बहेलिए का जाल है और फिर कबूतर दूसरी तरफ़ उड़ गया। तो ऐसे करके जिस तरह से कबूतर ने चींटी की जान बचाई, वैसे ही चींटी ने भी अपना कर्तव्य निभाते हुए कबूतर की जान बचाई। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है, कर भला तो हो भला, यानी अगर आप अच्छा काम करेंगे तो बदले में भी आपको अच्छा ही मिलता है। बाकी बुरा कर्म करने वालों का घर खुद ही देख लें, देर सवेर उन्हें बुराई का फल ज़रूर मिलता है। धन्यवाद।